नमस्ते सिंपली कूप में आपका स्वागत है आज चीखिन میर के साथ शियर करने आई हूँ वह उप दोर से मेरी मम्मी है और मेरी मम्मी जिस तरीके से चीखिन बनाती है आज वह मैं आपके साथ सब्सक्राइब तेकर आज वह मैं आपके साथ करूँ गी कि मम्मी के हाथों की चिकन कड़ी जो है वो मैं किस तरीके से बनाऊंगी तो यहाँ पर मैंने एक किलो चिकन अच्छे से धो के इसको पानी अच्छे से जड़ा लिया है मैंने इसमें जादा पानी नहीं रहना चाहिए बहुत ड्राइ करने की ज़रूरत नहीं है लेकिन पानी जो है वो बहुत जादा नहीं होना चाहिए क्योंकि हम मसालों के साथ चिकन को अच्छे से फ्राइ करेंगे तो इसमें पानी होगा तो मसाले जो है वो पकने में थोड़ा सा टाइन ले लेता है इसलिए पानी को जितना चाहे आप अच्छे से ड्रेन आउट कर लीजिए उसके बाद हम इसको मेरिनेट करेंगे चिकन को मैंने यहाँ पर करीबन 3-4 बड़े प्यास या फिर medium साइस के प्यास आप ले सकते हो लेकि अच्छे से fine paste मैंने बना लिया है वो मैं इसमें add कर रही हूँ अब मैं इसमें lesson या add करूंगी lesson और अध्रा का lesson जो है वो आप देख रहे हो दरदरा पीसा हुआ है बहुत ज़्यादा fine paste मैंने नहीं बनाया है यही जो थोड़े थोड़े चोड़े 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 चीज़े हैं जो की इस recipe को बहुत ही खास बना देगी आप देखते रहे हैं इस तरीके से मैंने अध्रा कर लेसुन को ज़स्ट दरदरा पीस लिया है और दो टेबिल स्पून मैंने इसमें add किये हुए है और यह जो मैं आपको दिखा रही हूँ हरे पके लाल मेट को मैंने जो हरा मेट जो लाल हो जाता है वो मैंने ज़ादा मात्रा में यह आपर लिया है क्योंकि red chili powder हम यह आपर नहीं use करेंगे यह जो chili है वो मैंने अच्छे से एक बहुत साथा fine paste नहीं किया है मिट्शी को मैंने दरदरा ही पीसा हुआ है वो मैं इसमें एट कर रही हूँ अब मैं एक teaspoon zero powder एक teaspoon मैं healthy powder यूज़ करूँगी और नमक यहापर मैंने स्वादानुसार यहापर एट किया है करके अब मैं इन मसालों के साथ अच्छे तरीके से mix कर लूँगी जैसे यह तोड़ा सा अच्छे तरीके से mix हो जाएगा उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा सरसो का तेल एट करूँगी तेल एट करके इसमें mix करके आधे से एक घंटे के लिए मैं इसे रख दूँगी अगर आपके पास ज्यादा टाइब नहीं है तो आप 15-15 घंट के लिए इसको रख सकते हैं या फिर सोचिए आपके पास टाइम बहुत शॉट है तो आप पास 10 मिनिट के लिए थोड़ा सा रेस दीजी क्योंकि मसाले का जो एक टेस्ट है वो थोड़ा सा चिकन के अंदर जाने दीजें जस्ट 10 मिनिट के लिए भी आप इसे रख सकते हो रख के उसके बाद ही आप इसको पकाईएगा बहुत ही अच्छा बहुत ही टेस्टी सा एक रेसिपी है यहाँ पर मैंने सरसो का तेल यूज कर रही हूँ क्योंकि यह एक ट्रेडिशनल रेसिपी है जो कि सरसो के तेल के बिना बिल्कुल इनकम्प्लीट होती है तो यह पर मैंने सरसो का तेल और तीन तेज़ पत्ते, कुछ इलाइची, तीन से चार इलाइची, दाथ चीनी, फिर उसके बाद लॉंग और कुछ काली मिर्च, यह मैं साबूत इसमें एट करूँगी, थोड़ा से काली मिर्च मैं अब इसमें एट करके और एक टी स्पून मै एक अच्छा सा एक स्मेल आने लगे, उसके बाद जो है वो पटाटो को मैंने यह आप पर कट कर लिया है, हाफ आलू को मैंने हाफ कट किया है, दो टूपड़े में कट किया हुए, बहुत जादा आलू देने की ज़वरत नहीं है, अगर आप आलू को यहाँ पर एवाइट करना चाहते हो तो कमप्लीटली अवाइट कर सकते हो, लेकिन मैंने यह आप पर इस रेसिपी को, क्योंकि यह मैंने आप से पहले भी खाया कि यह मेरी मम्मी की रेसिपी है, तो मैंने यह आप थोड़ा सा आलू एड किया है, करके अब में इसको अच्छे से थोड़ा सा भू पूरेंगे तो प्लीज लाइक शियर और कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल मत भूलिएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो बेल आइकोन को भी दवाना नहीं भूलिएगा क्योंकि बहुत समय ऐसा होता है भी कि बेल आइकोन को नहीं दवाने से जो मेरे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन है वो आप तक नहीं पहुशते हैं तो बेल आइकोन दवाना जरूरी है तो यहाँ पर जो चिकेन है आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से मसालों के साथ भून चुका है अब मैं यहाँ पर होम मेट गर्म मसाला यहाँ यूज़ करी हूँ इस homemade गरम मसाला की recipe में बहुत जल्द upload करूँगी तो आप वो देख सकते हो लेकिन अगर आप दुकान से खरीदी हुई जो गरम मसाला है वो भी use कर सकते हैं तो इन मसालों के साथ मैं chicken को अच्छे तरीके से fry करके जस पाच मीट के लिए एकदम low flame में देखे मैं थोड़ा सा fry mix कर लूँगी mix करने के बाद या इसमें मैं गुनगुना पानी जह है वो इसमें add करूँगी अगर आपको पूरे details में क्योंकि बार बार वीडियो नहीं देख सकते तो अगर आप details में पूरी recipe लिखी हुई होती है तो आपना मेरे description box में मेरी एक site का link है वहाँ पर जाके देख सकते हैं अगर आपको जरूरत होता है तो आप वहाँ पर जाके पूरे description box में मेरे link दिया रहेगा मेरे website है उसका link दिया होता है वहाँ पर जाके आप चेक कर सकते हो पूरा एकदम वहाँ पर लिखा हुआ होता है details में तो आप वहाँ पर जाके भी चेक कर सकती है यहाप man a needahan पाणै के लिए पहले साथ जा है इसलिए मैंने असने आप से पानी आप परAh काशा थाला में इसको सर्फ करूंगी तो और नेक्स वीडियो भी मैं UPLOD करूंगी बहुत जल्थ cage तो नेक्स्ट वीडियो के लिए आप जरूर वेट किये जए और अभी मुझे मैं अपना ये वीडियो जो है यही पर एंड करती हूँ नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द आपके साथ शेयर करूँगी तब तक के लिए नमस्ते कर्णा ये बहुत जल्द नमस्ते भाष शेयर कर दो जबी हो